पवन सिंह के फैंस हमेशा पवन सिंह से ओरिजिनल की उम्मीद करते हैं, लेकिन ऐसा एक आध बार हो गया है कि पवन सिंह पर चोरी का इल्ज़ाम लग जाता है, लेकिन इसे गाहे बगाहे पवन सिंह क्लियर भी कर देते हैं, या फिर पवन लाइव आते हैं या अपने किसी म्यूज़िक डायरेक्टर के द्वारा, किसी न किसी के द्वारा वो इन सब चीज़ों को, जो ये सारी अफवाह है, उसे क्लियर करते हैं कि पवन हमेशा ओरिजिनल गाने पर ही यकीन करते हैं, किसी का चुराया हुआ वो नहीं गाते। और अब इस बात की एक विडंबना आ गई कि खेसारी लाल यादव, जो कि भोजपुरी के सुपरस्टार हैं, वो खुद बहुत बड़ी फ़ैन फॉलोइंग गेन करते हैं और ऐसे में ही पवन और खेसारी का मिलता जुलता हुआ गाना, अगर आपने खेसारी का गाना सुना होगा और पवन का गाना सुना होगा तो आपने देखा होगा कि स्टार्टिंग की दो लाइनें मिलती हैं और फिर गाना पूरी तरह से अलग है। और ऐसे में सभी जानना चाहते थे, भाई ये ओरिजिनल गाना किसका है। तो इस बात में क्लियर हो चुका है, खुद खेसारी के जो पीआर हैं विवेक सिंह, उन्होंने ही क्लियर किया है कि ये गाना पवन सिंह का ही है, क्योंकि यहाँ विवेक सिंह पवन सिंह के एक फ़ैन के कॉल रिकॉर्डिंग में ये कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि एक बंदे ने तीन महीने पहले उन्हें ये गाना दिया था और ये गाना लोगों को बहुत अच्छा लगा और इस वजह से इस गाने को रखा गया। और आपको ये भी बता दें, यहाँ उस बंदे का नाम संजय बताया है विवेक सिंह ने। साथ ही साथ विवेक सिंह ने यहाँ ये भी कहा है कि रिलीज़ होने पर दोनों गानों को देख लिया जाएगा। जी हाँ, अब ऐसे में पवन सिंह का जो गाना है वो लोगों के सिर चढ़ बोल रहा है। इस पर लोगों ने ये क्लेरिफिकेशन दिया है इस कॉल रिकॉर्डिंग का ही कि देखिए खुद खेसारी लाल यादव के जो मैनेजर है विवेक सिंह, उन्होंने किस तरह से इस गाने को क्लियर किया है। वैसे भोजपुरी इंडस्ट्री की ये विडंबना रही है कि एक ही गाना कई स्टार्स के पास चला जाता है और स्टार इतना बिजी होता है कि वो गाना गा के हट जाता है, उसे तो ये भी नहीं पता चलता है कि ये गाना ऑलरेडी किसी ने गा दिया है। वैसे भी हमारे भोजपुरिया स्टार्स या फिर कहीं के भी स्टार हों, चाहे वो बॉलीवुड के हों या हॉलीवुड के हों, ये वो ये नहीं देखते कि गाना किसने लिखा है, क्या लिखा है। गाना बस अच्छा है, बोल अच्छे हैं, कैची हैं तो गा दिया जाए। लेकिन पवन सिंह इन सब चीज़ों का एहतियात रखते हैं, क्योंकि पवन सिंह अपना नाम ख़राब नहीं करना चाहते हैं। इस वजह से पवन सिंह ये देखते हैं कि ये गाना किसका है, कब लिखा गया है, और अगर पवन सिंह के पास ये गाना आ जाता है और वो उन्होंने बाय मिस्टेक गा दिया तो इसके लिए पवन सिंह अपनी डिफ़ॉल्ट भी मानते हैं। और यहाँ पर आपको बता दें, ये क्लियर कर दे कि ये गाना खेसारी से पहले पवन सिंह ने गाया था। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार GOSSIP के लिए हमें SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलिए।